Hello friends, UPSC exam by Ravi YouTube channel में आपका स्वागत है। सो आज हम क्लास ट्वेल्थ मैक्रो इकोनॉमी का यहाँ पे थर्ड लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं। national income accounting के बारे में हम यहाँ पे देखेंगे। सो, यहाँ पे जो टॉपिक्स कवर किए जाएंगे, सबसे पहले हम Stock और Flow में क्या डिफरेंस होता है, इसकी क्या क्या एग्जांपल्स है, इसके बारे में देखेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे investment के बारे में देखेंगे। फिर यहाँ पे जो फिक्स्ड investment क्या होता है, इन्वेंट्री investment क्या होता है, depreciation क्या होता है, gross investment क्या होता है, net investment क्या होता है, ये जो बेसिक यहाँ पे टर्म्स है इनके बारे में हम यहाँ पे डिटेल में समझेंगे। क्लियर है? सो, यहाँ पे Stock एंड Flow की यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दी हुई हैं। इसे समझने से पहले हम यहाँ पे बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं कि Stock और Flow का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है। जैसे कि यहाँ पे क्या एक टैप है, यहाँ पे ये जो टूटी है, सो टूटी से पानी यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो ये जो पानी आ रहा है तो इसे क्या बोलेंगे हम, इसे Flow बोलेंगे, ठीक है। Flow मतलब पानी यहाँ पे आ रहा है। अब यहाँ पे ये गिलास है, जो गिलास में पानी इकट्ठा हो रहा है, तो इसे क्या बोला जाएगा, इसे Stock बोला जाएगा, मतलब जहां पे पानी इकट्ठा हो रहा है किसी भी यहाँ पे पर्टिकुलर जगह पे। क्लियर है? तो ये इसे क्या बोला जाएगा, Flow एंड Stock. सिमिलरली यहाँ पे एक, एक और एग्जांपल है, तो यहाँ पे क्या है कि इनलेट पाइप जैसे लगा हुआ है, यहाँ पे इनफ्लो मतलब कि यहाँ पे Flow हो रहा है और यहाँ से लीकेज यहाँ पे दिखाया जा रहा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, आउटफ्लो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे Stock हो जाएगा। क्लियर है? तो चलिए यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स हम देख लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे मेन जो डिफरेंस होता है, क्या क्या इनकी डेफिनेशंस होती है, वो हम देखेंगे। अब यहाँ पे Stock में जैसे वेल्थ हो गया, अब जैसे कोई भी धन दौलत यहाँ पे है, ठीक है, जैसे कि let's suppose कि 2000 के यहाँ पे बहुत सारे नोट्स पड़े हैं, ठीक है, तो ये क्या होगा, यहाँ पे वेल्थ होगी। तो वेल्थ यहाँ पे धन यहाँ पे एक जगह पे यहाँ पे इकट्ठा है, मतलब कि ये क्या होगा, यहाँ पे एक Stock होगा। इनकम, इनकम क्या होगी, यहाँ पे Flow होगा। Let's suppose कि यहाँ पे कोई व्यक्ति है, वो यहाँ पे 30 दिन यहाँ पे एक महीना काम कर रहा है, एक महीना काम करने के बाद यहाँ पे उसे सैलरी मिलती है, तो वो इनकम उसे दी जा रही है, ठीक है, इनकम उसे दी जा रही है, तो इससे क्या बोला जाएगा, इसे Flow बोला जाएगा। लेबर फोर्स, यहाँ पे कोई एक पर्टिकुलर जगह है, वहां पे यहाँ पे बहुत सारे जो मजदूर हैं वो काम कर रहे हैं, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये Stock हो जाएगा इनका, ठीक है, लेबर फोर्स। और यहाँ पे एक्सपेंडिचर ऑफ मनी, अब इनके ऊपर जो पैसा खर्च किया जा रहा है तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे Flow हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे बैंक में यहाँ पे हम गए पैसे यहाँ पे डिपॉजिट कराने के लिए, हमने यहाँ पे बैंक में पैसे डिपॉजिट करवाए, ठीक है, इसके ऊपर हमें इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे 4 या 5%, ठीक है, वैसे इतना मिलता नहीं, मान के चलो कि 4% यहाँ पे मिल रहा है। अब यहाँ पे बैंक वाले क्या करेंगे, ये जो पैसा हमने डिपॉजिट करवाया है ये लोगों को आगे क्या देंगे, यहाँ पे लोन देंगे, ठीक है, लोगों को। तो ये जो पैसा होगा ये क्या हो रहा है, यहाँ पे मार्केट में सर्कुलेट होगा, यहाँ पे Flow होगा, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ पे समझ में आया होगा, बैंक में हमने पैसा जमा कराया, ये क्या होगा, यहाँ पे Stock, आगे इन्होंने लोन लोगों को दिए, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे Flow हो जाएगा।
तो उसके बाद यहाँ पे water in the overhead tank, ठीक है, टैंक में पानी है तो उसे क्या बोला जाएगा, Stock. अगर तो यहाँ पे टैंक में लीकेज है तो पानी वहां से लीक करेगा, ठीक है, तो उसे क्या बोला जाएगा, उसे Flow बोला जाएगा। जैसे यहाँ पे लीक है तो यहाँ पे ये टैंक है तो पानी यहाँ पे Stock बोला जाएगा। अगर इसमें लीक है तो इससे क्या बोला जाएगा, Flow बोला जाएगा। क्लियर है। अगर हम बात करें यहाँ पे जो डिस्टेंस है शिमला और पुणे के बीच में, ठीक है, या आप एग्जांपल ले सकते हो कि शिमला और दिल्ली के बीच में, ठीक है, जो दिल्ली है इसके बीच में यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है ये क्या है, यहाँ पे Stock है, ठीक है। Stock मतलब कि यहाँ पे नॉन मूवेबल है यहाँ पे ये, ठीक है, अनमूवेबल है यहाँ पे, तो एक ही जगह पे है यहाँ पे, ठीक है। डिस्टेंस ऐसे तो है नहीं कि सड़क को हम यहाँ से उठा के कहीं और रख दें, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते ना। तो यहाँ पे एक क्या होगा, Stock होगा, मतलब कि एक फिक्स्ड है यहाँ पे जो एक पर्टिकुलर टाइम के ऊपर। क्लियर है। तो अगर हम यहाँ पे बाई कार यहाँ पे जा रहे हैं, ठीक है, शिमला से यहाँ पे कार के रास्ते से हम कार के द्वारा जा रहे हैं, तो कार के द्वारा जो हम जा रहे हैं उसे Flow बोला जाएगा। क्लियर है। तो वीट यहाँ पे गोदाउन है, गोदाउन में यहाँ पे कनक रखी हुई है, ठीक है, कनक रखी हुई है, ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे Stock हो जाएगा। अगर तो यहाँ पे कनक को बेचा जाएगा तो इसे क्या बोला जाएगा, इसे Flow बोला जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिक एग्जाम्पल से I hope आपको समझ में आया होगा। सो चलिए अभी हम मेन डिफरेंस देख लेते हैं यहाँ पे इनमें क्या होता है। तो यहाँ पे Stock और Flow में, तो यहाँ पे ये रेफर करता है कि value of a variable at a particular point of time, किसी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर यहाँ पे उसकी जो वैल्यू होगी किसी वेरिएबल की, उसे Stock बोला जाएगा। क्लियर है। तो Flow क्या होगा, यहाँ पे Flow यहाँ पे जो वैल्यू होगी वेरिएबल की for a period of time, मतलब कि यहाँ पे एक पीरियड देखा जाएगा। जैसे कि हमने सैलरी की बात की कि कोई भी व्यक्ति है अगर एक महीना वो काम कर रहा है, यहाँ पे तीस दिन या इकतीस दिन, ठीक है, अगर वो काम कर रहा है उसके बाद उसे यहाँ पे सैलरी दी जाती है, इनकम यहाँ पे दी जाती है, ठीक है, तो वो Flow हो जाएगा, एक पीरियड ऑफ टाइम आ गया, ठीक है। यहाँ पे अगर किसी के पास let's suppose कि बैंक में पैसे पड़े हैं, तो यहाँ पे उस पॉइंट ऑफ टाइम में, ठीक है, पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम में उसके पास कितनी यहाँ पे वेल्थ है, तो उसे क्या बोला जाएगा, उसे Stock बोला जाएगा। क्लियर है। तो Stock यहाँ पे कोई टाइम डिमेंशनल नहीं होता, यहाँ पे इसे मेजर किया जाता है किसी स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर। क्लियर है। और यहाँ पे जो Flow होगा, यहाँ पे एक टाइम डिमेंशनल होगा, यहाँ पे इसे मेजर किया जाता है पर आवर, पर मंथ या पर ईयर के हिसाब से। क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे जो Stock होता है ये Flow को यहाँ पे इम्पैक्ट करता है, ठीक है। किस प्रकार से, अगर तो ज़्यादा Stock होगा हमारे पास कैपिटल का तो Flow भी क्या होगा यहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज का ज़्यादा होगा। Let's suppose कि अगर मेरे पास बैंक में इस समय, ठीक है, एक करोड़ रुपया यहाँ पे पड़ा है, अब मेरे पास इतना यहाँ पे Stock पड़ा है तो मैं क्या करूँगा, इसे इन्वेस्ट करूंगा, यहाँ पे दूसरी चीज़ों को खरीदूंगा, तो यहाँ पे वो क्या होगा, मेरा एक Flow बन जाएगा, ठीक है। मतलब कि मैं चीज़ों को खरीद रहा हूँ, फिर यहाँ पे बेच रहा हूँ, मुनाफा कमा रहा हूँ, तो यहाँ पे एक Flow बन जाएगा। तो Stock यहाँ पे इम्पैक्ट करते हैं किसे, Flow को इम्पैक्ट करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर देखें Flow, Flow यहाँ पे Stock को भी इम्पैक्ट करता है। अगर तो यहाँ पे ज़्यादा Flow होगा हमारे पास इनकम का, तो जो Stock ऑफ वेल्थ होगा ये भी ज़्यादा ही होगा, ठीक है। जैसे सेम एग्जांपल मैंने यहाँ पे दी थी, एक करोड़ रुपए अकाउंट में मैंने यहाँ पे सामान वगैरह खरीदा, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने सामान खरीदा बहुत सारा, आगे मैं उसे बेचूंगा, ठीक है, फिर वो क्या होगा, वहां से प्रॉफिट भी तो जनरेट होगा, तो इससे यहाँ पे जो वेल्थ है, यहाँ पे Stock जो होगा वेल्थ का, वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है Stock एंड Flow में। तो नेक्स्ट यहाँ पे investment, investment क्या होता है तो ये हम देख लेते हैं, ठीक है। Investment मतलब कि जैसे यहाँ पे let's suppose कि एक लैंड है, ठीक है, यहाँ पे ये क्या है, सेल के लिए, मतलब कि ये बेचना चाहते हैं, तो मैंने यहाँ पे ये ज़मीन को खरीद लिया, ज़मीन को खरीद लिया मतलब कि मैंने यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है। दूसरी एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे घर है, ठीक है, यहाँ पे घर ये बेचना चाहते हैं, मैंने इस घर को खरीद लिया, मतलब कि मैंने अपना जो पैसा है वो यहाँ पे मैंने इन्वेस्ट कर दिया। या मैंने कार खरीदी, कार खरीदी, यहाँ पे मैंने जो पैसा है वो अपना इन्वेस्ट किया। या कोई मशीनरी है, मतलब कि मेरे पास एक कंपनी है कि मैं यहाँ पे आगे जैसे लैपटॉप बनाता हूँ, ठीक है, मैं अलग-अलग पार्ट्स को असेंबल करता हूँ, असेंबल करने के बाद मैं जो लैपटॉप है आगे बेच रहा हूँ, तो यहाँ पे जो मशीनरी के ऊपर मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगी, मेरी investment हो जाएगी। या कोई और कंपनी है मेरे पास, ठीक है, वहाँ पे जितने भी ये एसेट्स वगैरह होंगे, यहाँ पे मशीनरी वगैरह यहाँ पे खरीदी जाएगी आगे और ज़्यादा प्रोडक्शन करने के लिए, तो ये भी मेरा क्या होगा, investment होगा। क्लियर है? I hope आपको बेसिक समझ में आ चुका होगा investment क्या होता है, मतलब कि जब हम पैसा लगाते हैं किसी चीज़ के ऊपर कि वहां से हमें मुनाफा मिल सके, ठीक है, उसी को हम क्या बोलेंगे, investment बोलेंगे। चलिए देख लेते हैं। सो यहाँ पे एक प्रोसेस होगा कैपिटल फॉर्मेशन का, ठीक है, कैपिटल फॉर्मेशन, कैपिटल को बनाने का प्रोसेस होगा, ठीक है। कैपिटल क्या होता है, पूंजी, ठीक है, या पैसा, ठीक है, इसी को बोलते हैं कैपिटल। तो यहाँ पे प्रोसेस होगा कि हम यहाँ पे जो कैपिटल Stock होगा या Stock कैपिटल होगा उसको हम इंक्रीज कर सकें, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे बहुत सारा सामान खरीद लिया यहाँ पे लैपटॉप असेंबल करने का, यहाँ पे, ठीक है, असेंबल कर करके उसे मैं आगे बेच रहा हूँ, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, investment हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम इकोनॉमिक्स में बात करें, जो कैपिटल Stock होता है वो क्या होता है, एसेट्स होते हैं जो कि आके प्रोडक्शन में यहाँ पे मदद करते हैं, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोडक्शन कर पाएँ, ठीक है, उसे यहाँ पे कैपिटल Stock बोला जाता है। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग, बिल्डिंग बना रहे हैं। अब जैसे यहाँ पे let's suppose कि किसी भी व्यक्ति के द्वारा एक शॉप खोली गई, ठीक है, शॉप खोली गई मतलब कि यहाँ पे जूस की शॉप खोली गई, तो वो यहाँ से जूस यहाँ पे लोगों को बेचेगा, ठीक है, और भी बहुत सारी सुविधाएं यहाँ पे प्रोवाइड करेगा। तो यहाँ पे जो इसके द्वारा ये बिल्डिंग बनाई गई थी, यहाँ पे ये investment ही की गई है यहाँ पे, ठीक है, पैसा कमाने के लिए इन दी फ्यूचर।
और भी बहुत सारी आप ऐसे बिल्डिंग लगा सकते हो। परचेस ऑफ मशीनरी, मशीनरी को परचेस कर रहा है, ये भी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी। शेयर्स को खरीदना है यहाँ पे Stock मार्केट में, ये भी क्या हो जाएगा, ये भी उसकी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी। क्लियर है? तो I hope आपको इन्वेस्टमेंट समझ में आया होगा। सो इसे यहाँ पे दो कैटेगरीज में क्लासीफाई किया जाता है, एक तो होता है फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट और एक होता है इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। तो ये भी हम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे मूव करेंगे फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट क्या होता है। तो यहाँ पे जो फिक्स्ड एसेट्स का जो Stock होता है, अगर उसमें इंक्रीज होता है यहाँ पे, तो उसे क्या बोला जाएगा, उसे फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट बोला जाएगा। Let's suppose कि यहाँ पे जो मेरे पास बाइक्स बनाने के यहाँ पे ट्वेंटी मशीन्स हैं, ठीक है, ट्वेंटी मशीन्स है यहाँ पे जनवरी 2019 में, और यहाँ पे ये दिसंबर 2019 में इंक्रीज होके यहाँ पे 25 हो जाती है। तो यहाँ पे कितनी मशीन्स का यहाँ पे इंक्रीज हुआ, फाइव मशीन्स का इंक्रीज हुआ। तो ये पांच मशीन का जो इंक्रीज हुआ इसे यहाँ पे फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट बोला जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पे फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट को फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन भी बोला जाता है। अब यहाँ पे इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है हम वो देख लेते हैं फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट की। अब यहाँ पे ये जो प्रोडक्शन कैपेसिटी होती है उसे भी इंक्रीज करती है, ठीक है। Let's suppose कि पहले मेरे पास कितनी मशीन थी, यहाँ पे ट्वेल्व मशीन थी, ट्वेल्व मशीन थी, तो यहाँ पे ये मान लेते हैं कि ये ट्वेंटी फोर प्रोडक्ट्स यहाँ पे बना रही है। अब यहाँ पे कितनी मशीन होगी, यहाँ पे फिफ्टीन मशीन होगी। अब फिफ्टीन मशीन होगी तो ये कितने प्रोडक्ट्स बनाएगी, यहाँ पे थर्टी। तो यहाँ पे कितने प्रोडक्ट्स का यहाँ पे इंक्रीमेंट हो रहा है, सिक्स प्रोडक्ट्स का। क्लियर है? तो यहाँ पे ये प्रोडक्शन कैपेसिटी को भी रेज करती है, इंक्रीज करती है यहाँ पे। दूसरा क्या है कि अगर तो प्रोडक्शन कैपेसिटी में इंक्रीज होता है तो यहाँ पे जो फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट होगी ये क्या होगी, यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट जो होगी इकोनॉमी की वो दर्शाएगी, ठीक है। ज़्यादा यहाँ पे आउटपुट होगी यहाँ पे इकोनॉमी की। क्लियर है? तो यहाँ पे अगर ज़्यादा आउटपुट होगी तो इसके साथ यहाँ पे जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो ज़्यादा देखने को मिलेगी देश की। It means यहाँ पे जो जीडीपी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। जीडीपी ग्रोथ क्या होता है वो हम यहाँ पे डिटेल में नेक्स्ट आने वाले लेक्चर्स में समझेंगे। क्लियर है? तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा कि हमने अभी देखा फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट क्या होती है, ठीक है। Let's suppose कि यहाँ पे जैसे दिखाया गया है कि दो हज़ार उन्नीस में यहाँ पे एक कंपनी थी, ठीक है, दो हज़ार बीस में यहाँ पे दो कंपनी और यहाँ पे इस्टेब्लिश कर ली जाती है, दो हज़ार इक्कीस में यहाँ पे चार कंपनीज यहाँ पे हो जाती है। तो यहाँ पे ये क्या होगी, यहाँ पे फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट इसे बोला जाएगा। क्लियर है? तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो क्लास इलेवंथ की सभी प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कर दिया करो, प्लेलिस्ट और लोगों की भी यहाँ पे मदद हो सके। अगर आप शेयर नहीं करना चाहते, जो यहाँ पे पढ़ाया जाता है वैसे एग्जाम्पल्स के साथ यहाँ पे दूसरों को पढ़ा दिया करो, उनकी भी मदद हो जाएगी, आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे और साथ में यहाँ पे जो शिक्षा यहाँ पे इसे इसके जरिए देश को हम आगे ले जा सकते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ पे मैं तो ये सभी वीडियोस यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्व तक की यूपीएससी की ऐसी यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट्स क्या होती है, तो इसके बारे में हम यहाँ पे जान लेते हैं। तो प्रैक्टिकली समझते हैं। Let's suppose कि यहाँ पे 2019 में यहाँ पे कितनी बाइक्स थी, यहाँ पे 100 बाइक्स यहाँ पे खरीदी गई कि यहाँ पे बेचने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे उस साल यहाँ पे कितनी बाइक्स बिकी यहाँ पे, तो यहाँ पे 70 बाइक्स यहाँ पे बिकी। अब कितनी रह गई यहाँ पे, 30 जो बाइक्स थी ये अनसोल्ड, मतलब कि ये नहीं बिकी। क्लियर है। तो नेक्स्ट यहाँ पे 2020 में यहाँ पे 100 बाइक्स और खरीदी गई। अब यहाँ पे पिछले साल यहाँ पे कितनी बाइक्स थी, यहाँ पे 30 बाइक्स, 30 बाइक्स का हमारे पास Stock बचा हुआ है। जो पिछले साल का जो Stock अब हमारे पास बचा हुआ है तो उसे क्या बोलेंगे, उसे इन्वेंट्री investment बोलेंगे। मतलब कि वो भी हमारे पास अभी Stock पड़ा हुआ है, ठीक है, तो उसे यहाँ पे इन्वेंट्री investment बोला जाएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या है कि कुछ जो गुड्स होते हैं यहाँ पे उसे यहाँ पे एक साल में जो प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। Let's suppose कि यहाँ पे 2020 में यहाँ पे जो गुड्स हैं यहाँ पे प्रोड्यूस करे गए 100, तो यहाँ पे उसमें से कुछ जो गुड्स होंगे वो तो उसी साल बिक जाएंगे, लेकिन कुछ ऐसे जो गुड्स होंगे वो बच जाते हैं, उन्हें अगले साल बेचा जाएगा। क्लियर है, sold in a later years, आने वाले साल में उसे बेचा जाएगा। तो या इस यहाँ पे दूसरी और एग्जांपल क्या देख सकते हैं हम, या कुछ जो गुड्स हैं वो आज इस ईयर में यहाँ पे बेचे गए, हो सकता है कि ये वाले जो गुड्स हों इसे पिछले साल यहाँ पे प्रोड्यूस किया गया हो, ठीक है, एक ही बात है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो यहाँ पे पिछले साल का यहाँ पे बच जाता है यहाँ पे हमारे पास मटेरियल, ठीक है, यहाँ पे जो गुड्स होते हैं फिनिश्ड गुड्स, बने बनाए जो गुड्स होते हैं जो वो बच जाते हैं उन्हें इन्वेंट्री investment बोला जाता है। यहाँ पे अगर एग्जैक्ट डेफिनेशन लिखनी हो तो क्या लिखोगे यहाँ पे, डिफरेंस बिटवीन गुड्स प्रोड्यूस्ड, मतलब कि जो गुड्स प्रोड्यूस किया गया, मतलब कि let's suppose कि 100 गुड्स यहाँ पे प्रोड्यूस किए गए हैं और गुड्स सोल्ड मतलब कि कितने बिके, let's suppose कि 70 गुड्स यहाँ पे बिके एक साल में, ठीक है। तो इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ यहाँ पे 30, यहाँ पे 30 तो हमारे पास बच के, इसे क्या बोला जाएगा, इसे इन्वेंट्री investment बोला जाएगा। या इसकी दूसरी एग्जाम्पल आप और लिख सकते हो। दूसरी एग्जाम्पल क्या लिख सकते हो, यहाँ पे जो प्रोड्यूसर्स होगा, मतलब जैसे जिसकी कंपनी है, कंपनी का जो ओनर है उसे प्रोड्यूसर मान लो, ठीक है, वैसे तो वही होगा कि उसके पास यहाँ पे Stock है, Stock को वो होल्ड कर रहा है। एक तो उसके पास जो Stock है वो क्या है, फिनिश्ड गुड्स का, मतलब कि अनसोल्ड गुड्स, जो गुड्स नहीं बिके, एक वो Stock पड़ा हुआ है उसके पास। एक सेमी फिनिश्ड गुड्स का Stock पड़ा हुआ है, मतलब कि यहाँ पे जो अभी प्रोसेसिंग में चल रहा है गुड्स, ठीक है, आधा बन चुका है, आधा अभी बनना बाकी है। तीसरा यहाँ पे रॉ मटेरियल हो गया। ये सभी जो चीजें होती हैं ये क्या होती है, यहाँ पे Stock होता है, यहाँ पे जो उसके पास यहाँ पे पड़ा हुआ है।
इन्हें इन्वेंट्री Stock बोला जाता है, जो कि यहाँ पे वेरी करता है समय के अनुसार। जो इनमें चेंज आता है इन्वेंट्री स्टॉक्स में यहाँ पे सा, एक साल के दौरान, ठीक है, उसे क्या बोला जाएगा, उसे इन्वेंट्री investment यहाँ पे बोला जाएगा, ठीक है। सो चेंज इन्वेंट्री Stock में मतलब कि पहले 100 बनाए, यहाँ पे 80 बिक के, यहाँ पे 20 रह गए, ठीक है, ये जो चेंज होगा यहाँ पे इसे इन्वेंट्री investment बोला जाता है। सो जो इन्वेंट्रीज यहाँ पे होते हैं इन्हें कैपिटल की तरह ट्रीट किया जाता है या investment, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो 20 प्रोडक्ट यहाँ पे बचे हैं, ये जो 20 प्रोडक्ट्स हमारे पास बचे हैं, ये अगले साल बिकेंगे, ठीक है। ये भी तो क्या है, ये भी तो हमें पैसा कमा के ही देंगे, ऐसे तो है नहीं कि यहाँ पे एक साल में ये 20 प्रोडक्ट्स नहीं बिके तो हम इसे फेंक देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। इसे अगले साल बेचा जाएगा, फिर से वहां से इनकम जनरेट की जाएगी। तो ये भी एक कैपिटल ही होता है जो बच जाते हैं हमारे पास। क्लियर है? सो I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम depreciation देख लेते हैं क्या होता है। सो depreciation यहाँ पे loss of value of fixed assets, जो फिक्स्ड एसेट्स होते हैं, अब इसमें जो लॉस होता है तो इसे ही क्या बोला जाता है, इसे depreciation बोला जाता है। सो इसमें अलग अलग यहाँ पे कारण हो सकते हैं यहाँ पे depreciation के, मतलब उसकी वैल्यू का कम होना। एक तो हो सकता है यहाँ पे नॉर्मल वियर एंड टीयर, मतलब कि यहाँ पे इसकी जो आ, जैसे हम पर्टिकुलरली इसे यूज़ करते जा रहे हैं बहुत सारे सालों में, ठीक है। Let's suppose कि मेरे पास लैपटॉप है जिसके ऊपर मैं नोट्स बना रहा हूँ या वीडियोस बना रहा हूँ, अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा एक फिक्स्ड एसेट्स हो गया। अब यहाँ पे अगर let's suppose कि इसे ले हुए मुझे दो साल हो गए, दो साल पहले मैंने ये लिया था थर्टी थाउजेंड का, ठीक है, थर्टी थाउजेंड का लिया, लेकिन ऐसे तो है नहीं कि दो साल के बाद यहाँ पे मैं इसे थर्टी थाउजेंड का ही बेचूंगा, अगर मैंने बेचना हुआ तो, तो इसकी जो कीमत होगी उसमें गिरावट आ जाएगी, ठीक है। Let's suppose कि आज के समय में यहाँ पे इसकी जो वैल्यू होगी वो पंद्रह हज़ार से लेके बीस हज़ार तक होगी। यहाँ पे दो साल में कितना ज़्यादा लॉस हुआ, यहाँ पे इसकी वैल्यू में जो गिरावट आई वो कितनी आई, यहाँ पे दस हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार के बीच में, ठीक है। तो ये जो होगा यहाँ पे वैल्यू में जो डिक्रीज आया इसे depreciation बोला जाएगा। समझ में आया कि क्या होता है? एक तो नॉर्मल वियर एंड टीयर, मतलब कि हम इसे रेगुलरली यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, उसमें यहाँ पे वियर एंड टीयर हो सकते हैं, मतलब कि सामान्य जो टूट फूट होती है यहाँ पे, ठीक है, जैसे गिर गया या बहुत ज़्यादा लैपटॉप की अगर बात करूँ कि यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा हार्ड चल रहा है, ठीक है, मतलब कि अब मुझे और ज़्यादा रैम इसमें डलवानी होगी, ठीक है, या प्रोसेसर की भी यहाँ पे कमी हो सकती है, ठीक है, और भी अदर यहाँ पे कारण हो सकते हैं। उसके बाद एक्सीडेंटल यहाँ पे डैमेज हो सकता है यहाँ पे, ठीक है, मतलब कि लैपटॉप जैसे यहाँ पे चला रहे हैं बाई चांस यहाँ पे गिर जाए तो उसके ऊपर यहाँ पे रिपेयर का या मेंटेनेंस का खर्चा और यहाँ पे आएगा, ठीक है, तो ये depreciation में आ जाता है। क्लियर है, जब हम इसे लगातार इसका यहाँ पे यूज करते रहते हैं। So go down in value, यहाँ पे जब वैल्यू में गिरावट आना तो ये कब हो सकता है? या तो हो सकता है यहाँ पे जो प्रोडक्ट हम यूज़ कर रहे हैं आउटडेटेड हो चुका, ठीक है, मतलब कि जैसे पहले जो पुराने मॉनिटर आया करते थे वो, ठीक है, टीवी टाइप जो काफ़ी वो वाइट वाइट कलर के होते थे ना यहाँ पे, आज के समय में तो यहाँ पे जो कंप्यूटर है वहाँ पे एलसीडीज आ रही हैं, ठीक है, उनका इस्तेमाल करते हैं। पहले हम कंप्यूटर यूज़ किया करते थे जो बहुत ही बड़े बड़े यहाँ पे चौड़े हुआ करते थे, ठीक है, जैसे कि वो कोई मिल गया मूवी में जो यूज़ किया जाता है, ठीक है, उस सम, उस टाइप के। तो या क्या हो सकता है कि टेक्नोलॉजी में जब चेंज आता है तब वो क्या हो जाता है, यहाँ पे उसकी वैल्यू गिर जाती है कि हम यहाँ पे पुरानी टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे हैं, या डिमांड में बदलाव आना, ये सारे कारण यहाँ पे हो सकते हैं depreciation के। क्लियर है? depreciation को और किस नाम से जाना जाता है? कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है और कैपिटल कंजम्पशन के नाम से भी इसे जाना जाता है। क्लियर है? Let's suppose कि मैंने यहाँ पे एक मशीनरी है वो 10 लाख में यहाँ पे परचेस की, ठीक है, और यहाँ पे जो इसका एक्सपेक्टेड लाइफ टाइम है कि यहाँ पे इसे मैं 10 साल के लिए ही यूज़ कर सकता हूँ, तो एक साल का यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे 1 लाख की गिरावट देखने को मिलेगी इसमें, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, depreciation हो जाएगा। सो I hope आपको समझ में आया होगा depreciation, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स लिखे हुए हैं, जैसे ये सिलाई मशीन है, सिलाई मशीन यहाँ पे हम इसका रेगुलरली यहाँ पे शॉप में जो टेलर होते हैं वो यूज़ करते हैं, लगातार यूज़ करने के बाद इसमें जो इसकी वैल्यू में गिरावट आती रहती है तो इसे depreciation बोला जाएगा। जैसे फ्रिज हम यूज़ कर रहे हैं, नया फ्रिज यहाँ पे लेके आए ये तीस हज़ार का यहाँ पे, ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक साल के बाद या दो साल के बाद लगातार यूज़ करने के बाद जो इसकी यहाँ पे वैल्यू होगी उसमें कमी देखने को मिलेगी। सिमिलरली लैपटॉप की एग्जांपल लगा सकते हो, सिमिलरली यहाँ पे जो ये मशीनरीज होती हैं यहाँ पे इसके एग्जांपल लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे लगातार यूज़ करने के बाद इनकी वैल्यू में गिरावट आना, इसे ही क्या बोला जाता है, इसे depreciation बोला जाता है। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे investment की दो फॉर्म्स होती हैं, gross investment और net investment, दोनों के बारे में जान लेते हैं। gross investment क्या होता है? gross investment यहाँ पे आपको तीन बातों का याद रखना होगा। पहली, पहली क्या है कि यहाँ पे जो एक्सपेंडिचर किया जाता है फिक्स्ड एसेट्स को खरीदने के लिए, ठीक है। फिक्स्ड एसेट्स जैसे कि let's suppose कि अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरे पास यहाँ पे फिक्स्ड एसेट्स क्या है, यहाँ पे लैपटॉप है, ठीक है, एक तो यहाँ पे ये चीज होगी। दूसरी यहाँ पे इन्वेंट्री Stock, मतलब कि जो पिछला यहाँ पे Stock मेरे पास पड़ा हुआ था, let's suppose कि यहाँ पे ये मैंने नया लैपटॉप लिया, इसमें यहाँ पे दो जीबी की यहाँ पे रैम थी, दो जीबी की रैम है, अब यहाँ पे बहुत स्लो चलेगा ये, ठीक है। अब मेरे पास पहले से चार जीबी की रैम पड़ी हुई थी तो मैंने वो इसमें डलवा ली, ठीक है। अब यहाँ पे टोटल कितनी होगी, छः जीबी की रैम होगी। अब यहाँ पे मेरा जो लैपटॉप होगा बहुत अच्छे से चलेगा। दूसरी चीज़ पता लग गया आपको इन्वेंट्री Stock, इसके ऊपर भी तो मेरा खर्चा हुआ है, तो तीसरी चीज क्या होगी, एक्सपेंडिचर ऑन दी रिप्लेसमेंट, मतलब कि अब let's suppose कि इसमें जैसे हार्ड डिस्क के ऊपर यहाँ पे सही से नहीं चल रही है ये, ठीक है, यहाँ पे स्टोरेज करने में यहाँ पे मुश्किलें आ रही हैं, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, वो हार्ड डिस्क को निकलवा के दूसरी नई हार्ड डिस्क यहाँ पे लगवानी पड़ेगी। तो इसमें रिप्लेसमेंट के ऊपर भी तो खर्चा आया, ये जो रिप्लेसमेंट के ऊपर खर्चा आया ये क्या होगा, यहाँ पे depreciation होगा, ठीक है, एक तरह से depreciation ही होगा जो रिप्लेसमेंट के ऊपर यहाँ पे खर्चा हुआ है। ये तीनों चीज़ों को मिला के ये मेरा क्या होगा, gross investment इस लैपटॉप के ऊपर होगा जिसके ऊपर आप ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। क्लियर है। ग्रोस की अगर हम बात करें, ग्रोस इकोनॉमिक में ग्रोस का मतलब होता है टोटल, ठीक है, मतलब कि मैंने टोटल कितना investment कर दिया, तीस हजार तो मैंने यहाँ पे लैपटॉप खरीदने में लगा दिया। जो पुरानी मेरे पास यहाँ पे रैम पड़ी हुई थी let's suppose की वो कितने की थी, यहाँ पे दो हज़ार की रैम थी। अब यहाँ पे हार्ड डिस्क यहाँ पे इसमें कुछ यहाँ पे खराबी आ रही थी, ये हार्ड डिस्क को, को मैंने निकलवा के इसे रिप्लेस करवाया, दूसरी नई हार्ड डिस्क मैंने यहाँ पे लगवाई, इसके ऊपर यहाँ पे पाँच हज़ार का खर्चा आ गया। क्लियर है। अब यहाँ पे मेरा टोटल investment कितना हुआ इस लैपटॉप के ऊपर, कितना हुआ यहाँ पे थर्टी सेवन थाउजेंड, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये gross investment हो जाएगा मेरा, ठीक है। इसी तरह आप अपना यहाँ पे निकाल सकते हैं अगर कोई भी कंपनी वाले होंगे तो। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या है, ठीक है, यहाँ पे ये जो रिप्लेसमेंट की बात है, यहाँ पे लाइफ टाइम हम यूज़ करते हैं, जो एसेट्स का होता है उसमें वियर एंड टीयर्स हो जाती हैं, ठीक है, या आउटडेटेड हो जाता है या डैमेज हो जाता है, ये सभी चीज़ें यहाँ पे रिप्लेसमेंट के कारण हो सकते हैं। अब यहाँ पे अगर नोट की बात करें, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे। अब यहाँ पे ये जो इन्वेंट्री Stock है, मतलब कि ये जो अनसोल्ड Stock है, मतलब कि जो नहीं बिका था या जो मेरे पास रैम पड़ी थी, ठीक है, जो किसी ने नहीं ली, तो यहाँ पे इसके ऊपर भी तो मेरा खर्चा हुआ है, ठीक है, ये भी तो मैंने परचेज की हुई है। अब यहाँ पे ये भी तो मैं इस चीज़ को इंक्लूड करूंगा यहाँ पे जो टोटल एक्सपेंडिचर होगा, ठीक है। तो ये चीज़ भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ऐसे नहीं कि यहाँ पे वो मेरा यहाँ पे पहले से यहाँ पे खर्चा हुआ था उस चीज़ को मैंने परचेज करने में, उसे मैं इंक्लूड नहीं करूंगा, ऐसा नहीं होगा। टोटल investment की बात हो रही है कि इस लैपटॉप के ऊपर मेरा टोटल कितना इन्वेस्ट हुआ, ठीक है, मैंने वो चीज़ बताई यहाँ पे। समझ में आया कि यहाँ पे फिक्स एसेट्स को परचेज करने का, दूसरा यहाँ पे जो इन्वेंट्री Stock पहले मेरा पड़ा हुआ था, तीसरा यहाँ पे जो मैंने भी रिप्लेसमेंट वगैरह करवाई है, ठीक है। और एक एग्जाम्पल आप जितनी मर्जी लाखों एग्जाम्पल यहाँ पे लिख सकते हैं। कोई भी आप समझ लो कि आपने एक कंपनी खोली, ठीक है, कंपनी किस बात की खोली, यहाँ पे let's suppose की सिलाई मशीन, ठीक है, मतलब टेलर की यहाँ पे कपड़े सिलने की, या बिस्कुट बनाने की फैक्ट्री है, या कपड़े बनाने की फैक्ट्री है, कोई भी फैक्ट्री लगा लो, ठीक है। सबसे पहले कपड़े बनाने की फैक्ट्री है तो आप क्या करोगे, यहाँ पे मशीनरीज खरीदोगे, रॉ मटेरियल खरीदोगे, ये सब कुछ के ऊपर यहाँ पे खर्चा करोगे।
उसके बाद अगर let's suppose कि आपके पास यहाँ पे पहले से कोई Stock बचा हुआ है उसका भी आप इस्तेमाल करोगे, कि पिछले साल के आपने कॉटन खरीदी हुई है वो भी आप इसमें यूज़ करोगे, ठीक है। तीसरा क्या होगा, अगर मशीन में यहाँ पे ऐसे तो है नहीं कि मशीन यहाँ पे लाइफ टाइम चलती रहेंगी, ये कपड़ा बनाने की जो मशीन है इसमें कोई ना कोई खराबी तो आएगी ही, तो यहाँ पे इसके ऊपर रिप्लेसमेंट के ऊपर, ठीक है, या इसकी रिपेयर के ऊपर जो खर्चा आएगा वो सारा आपका क्या हो जाएगा, टोटल investment में आ जाएगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा फिक्स्ड एसेट्स, ठीक है। यहाँ पे ये देख सकते हैं जो फिक्स्ड एसेट, जैसे मेरे पास फिक्स्ड एसेट क्या है, लैपटॉप है मेरा, ठीक है, तो this one. तो नेक्स्ट मूव करते हैं। सो नोट्स चाहिए आपको बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर मिल जाएंगी। सो नीचे कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स गिवन है, मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो लास्ट टॉपिक है यहाँ पे net investment क्या होती है। अब इसमें यहाँ पे जो एक्सपेंडिचर होगा कि यहाँ पे जो न्यू एसेट्स हमारे द्वारा खरीदे गए हैं वो यहाँ पे होगा, ठीक है। या सीधी सी बात यहाँ पे बोलूं कि यहाँ पे gross investment किया हमने, ठीक है, तो इसके ऊपर जो फिक्स एसेट्स के ऊपर यहाँ पे खर्चा आया और इन्वेंट्री Stock के ऊपर जो खर्चा आया, ये दोनों को मिला के हमारा net investment हो जाएगा। इसमें हम जो रिप्लेसमेंट होगी या जो depreciation होगा वो हम इंक्लूड नहीं करेंगे, क्लियर है। Depreciation को हम इंक्लूड नहीं करेंगे तो हमारे पास net investment आ जाएगी, ठीक है, कि हमने नेट कितना इन्वेस्ट किया है। मतलब कि यहाँ पे जो लैपटॉप है, लैपटॉप मैंने तीस हजार का खरीदा और यहाँ पे जो मैंने रैम जो पहले मैंने डलवाई थी वो कितने की, दो हज़ार की, ठीक है, तो टोटल कितना हो गया बत्तीस हज़ार। ये मेरा नेट इसके ऊपर खर्चा आया, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे you depend करता है कि मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, अगर तो यूज़ करूँगा तो ऑब्वियस है इसमें यहाँ पे वैल्यू में कमी, कमी तो इसमें देखने को मिलेगी, तो वो अगर तो depreciation इसमें ऐड किया जाएगा तो वो gross investment बन जाएगा। अगर depreciation इसमें मैं इंक्लूड नहीं करता तो ये मेरा net investment है बत्तीस हज़ार का। समझ में आया यहाँ पे net investment क्या होता है। सो यहाँ पे gross investment जो था उसमें depreciation को माइनस कर दो, ठीक है, तो ये आपके पास net investment आ जाएगा। सो net investment जो होती है ये प्रोडक्शन कैपेसिटी को इंक्रीज करती है और यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा जनरेट करती है और यहाँ पे जो लेबर एफिशिएंसी होती है इसे भी प्रमोट करती है, जिसकी वजह से यहाँ पे जीडीपी में ग्रोथ भी देखने को मिलता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो यहाँ पे gross investment होती है और net investment होती है, इन दोनों में फिक्स्ड investment भी देखने को मिलेगी, इन्वेंट्री investment भी देखने को मिलेगी, ठीक है। मतलब कि दोनों में ये जो पहली दो चीज़ें हैं, अभी हमने यहाँ पे लास्ट में करी थी, कहाँ पे, this one, ठीक है। एक तो फिक्स्ड एसेट्स, ठीक है, फिक्स्ड एसेट मतलब यहाँ पे जो फिक्स्ड investment है। दूसरा यहाँ पे जो इन्वेंट्री Stock है या इन्वेंट्री investment, ये दोनों चीज़ें तो आपको gross investment में भी देखने को मिलेगी, net investment में। बस gross investment में आपको यहाँ पे जो रिप्लेसमेंट का खर्चा होगा ना वो भी देखने को मिलेगा, ठीक है, net investment में नहीं देखने को मिलेगा। सो सिंपल सी बातें हैं, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, बिल्कुल आसान है। यहाँ पे जस्ट यहाँ पे अपने माइंड को खोल के इन चीज़ों को आसानी से समझो कि एक्चुअल में क्या है, अपनी इमेज बनाओ। जो मैंने एग्जाम्पल दी हैं इन्हीं एग्जाम्पल्स को रिलेट करके अपनी यहाँ पे पांच पांच एग्जाम्पल सोच लो सभी टॉपिक्स की, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, लाइफ टाइम आप इसे नहीं भूलोगे। क्लियर है? इस प्रकार से पढ़ा करो, कोई भी सब्जेक्ट हो। जैसे कहानी आप बचपन में पढ़ते थे, प्यासा कौवा क्या कहानी होगी, शेर की और चूहे की कहानी होगी, ठीक है, जाल को जाल को कुतरने वाली, ये अभी तक हम लोगों को याद है। क्यों याद है? क्योंकि हमने कहानी इनकी बनाई, ठीक है, कि प्यासा कौवा यहाँ पे उसे प्यास लग रही थी, उड़ रहा था, गार्डन में देखा उसने एक गड्ढा पड़ा हुआ था, पानी कम था, ठीक है, ये चीज़ें इमेजिन हमने किया तभी जाके हमें अभी तक याद है। इसी तरह इकोनॉमिक्स हो गया, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, सभी सब्जेक्ट इसी प्रकार से करवाए जा रहे हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना, सभी की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर कर देना, अपने आसपास सफाई रखे, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना, यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic day.